तो गाइस ये क्वेश्चन काफ़ी ब्लफ करता है। अगर आप सही से नहीं चीज़ों को केयरलेसली अगर इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करते हैं तो आपसे गलती होने के चांसेस ज़्यादा हैं, लेकिन थोड़ा सा केयर करते हैं तो आपको गल, गलत करने के चांस बहुत कम है। चलिए हम लोग इस क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हम लोग जैसा जानते हैं कि जो रेजिस्टेंस आर होता है, ये इसकी एक्सप्रेशन क्या होती है, एम अपॉन एन और E square tau L upon A हो गया। जहाँ पे हम लोग जानते हैं जो एम है वो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, जो ई है वो चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन है। ये दोनों तो नहीं बदलने वाले, चाहे आप मटेरियल बदल लीजिए, मटेरियल का टेम्परेचर बदल लीजिए, कोई कुछ भी कर लीजिए, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन का चार्ज तो नहीं बदलने वाला है। क्या बदल सकता है? आपके हाथ में लेंथ है, आप लेंथ को अल्टर कर सकते हो, कम या ज़्यादा कर सकते हो। क्रॉस सेक्शनल एरिया थिकर या थिनर वायर कर ले सकते हो या कर सकते हो। और एन और टाउ ये दो चीज़ें और कंट्रोल करी जा सकती हैं, लेकिन एन क्या है, these are the number of electron per unit volume of that material, and tau हो गया टाइम ऑफ रिलैक्सेशन। आपको इन कॉम्प्लिकेशंस में नहीं जाना है, सिर्फ आपको समझना है कि ये जो दो फैक्टर्स हैं एन और टाउ हैं, ये टेम्परेचर और मटेरियल डिपेंडेंट होंगे। टेम्परेचर बढ़ाएंगे घटाएंगे ये अल्टर्ड होंगे, ये कम या ज़्यादा होंगे, कैसे होंगे ये बात की बात है। खैर हम लोग इस पूरी जो सिचुएशन है, ये जो पूरा ब्रैकेट है, इस ब्रैकेट को हम लोग कहते हैं that is a specific resistance और resistivity of the material that is solely depends upon the property of material. इसका मतलब रो को आप क्या लिखोगे, M upon N E square tau, जबकि आर आपका क्या हो गया, rho along with L and A, two extra factors. आपको किसके बारे में क्लेम करना है, आपको resistivity that means specific resistance, इसके बारे में क्लेम करना है। तो जाहिर सी बात है ये लेंथ से इंडिपेंडेंट है, thickness that means cross sectional area से ये इंडिपेंडेंट है, शेप नहीं डिटरमाइन करता है। फिर क्या है, nature of material and temperature, सिर्फ दो ही पैरामीटर्स हैं जो बदलेंगे रो को। Thank you guys.